गुड मारिंग्स फ्रैंस मैं आपकी मैद के टीचर पुझा गुपता आज मैं आपको बिगेस्ट एंड स्मॉलेस्ट के बारे में बताऊंगे बिगेस्ट का मतलब होता है सबसे बड़ा और स्मॉलेस्ट का मतलब होता है सबसे छोटा यहां पर कुछ sentence लिखा हुआ है जिसको आप देखेंगे The pumpkin is the biggest मतलब यह जो pumpkin है वो क्या है सबसे बड़ा है यह दोनों के affection The cherry is the smallest यह जो cherry है वो smallest जो छोटा मैंने आपको बताया है कि biggest miss सबसे बड़ा और smallest miss सबसे छोटा यहां देखें इसे कुछ question है आप समझेंगे Which is the biggest tick kit मतलब इस तीनों flowers मेंसी जो भी flower biggest है उसको tick out करना है तो आप देख रहे होंगे सबसे बड़ा flower जो है हमारा वो sun flower तो इसमें हम क्या करेंगे टिक करेंगे Second number question Which is the smallest मतलब इस तीनों बॉलून मेंसी जो smallest बॉलून है उसको हम tick out करेंगे सबसे smallest बॉलून हमारा कौन सा है ग्रीन कलर का उसमें हम tick out करेंगे तो आप लोग को समझ में आ गया होगा biggest और smallest की बारे में उसी तरह मैंने कुछ आपको समझाने की कोशिस की है कि biggest में सबसे बड़ी smallest में सबसे शुड़ी इसी तरह आप यहां देख एक big flower है एक small flower मतलब एक biggest flower एक smallest flower उसी तरह नीचे एक biggest इस्टार smallest इस्टार यह वर्क आज का है आपका आज मैं फिर आपको जीरो का टेवल सिखाने वाली क्या सिखाने वाली हूं जीरो का टेवल आप यहां पर हेडिंग देख रहे होंगे राइट दे टेवल आफ जीरो आज हम लोग यहां पर जीरो का टेवल लिखेंगे यहां देखे जीरो वन जा जीरो जीरो टू जा जीरो जीरो थ्री जा जीरो जीरो पौर जा जीरो फाइब जीरो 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 सिखेंग जीरो जीरो सेवेन जा, जीरो, जीरो एट जा, जीरो, जीरो नाइन जा, जीरो, जीरो टैन जा, जीरो यहाँ आप देख रहा होंगे कि मैंने आप लोग को जीरो का टेबल लिखकर दिखाया है इसी तरह इसको आप लोग अपने घर की कापी में टेबल लिखेंगे और साथ इसको याद भी करेंगे ओके ठैंक्स, अब मैं आपको नेक्ट क्लास में मिलती हूँ